एक छोटे से गाव में जहां समय की महत्ता सभी को समझाई जाती थी, वहां की दो बच्चे सोनू और वानी अपनी पढ़ाई में बिल्कुल अलग थे। सोनू एक लापरवाह और शैतान बच्चा हमेशा खेलने में मस्त रहता था। वह अपनी पढ़ाई को कभी गंभीरता से नहीं लेता था। वहीं उसकी बहन वानी बहुत ही महनती थी और समय का सही तरीके से उप्योग करती थी। एक दिन सोनू और वानी की एनुवल एकजांस आने वाले थे। वानी, जागरूप और महनती बच्ची ने समय के साथ अच्छे परिणाम प्राप्त किये। वह अपने पढ़ाई को कभी टालती नहीं थी और समय प्रबंधन में उन्हें सिखाई गई श्रेश्टता थी। जब सोनू ने देखा कि उसकी बहन कितनी महनती हैं और समय का सही तरीके से उप्योग करने में कितनी कुशल है तो उसने भी अपनी लापरवाही सुधारने का निरने लिया। परीक्षा के दिन वानी और सोनू दोनों खुशी-खुशी परीक्षा देने गए और सफलता हासिल की। परिनामस्वरूत सोनू ने भी अच्छे अंक प्राप्त किये और उसने समय का सही उप्योग करने के महत्व को समझा। इस कहानी से हमें यह सिखने को म मिलता है कि समय का सही तरीके से उप्योग करना और मेहंत से कोई भी लक्षय हासिल किया जा सकता है। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक बह सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट में बताएं कि आप आगे किस प्रकार की वीडियो देखना पसंद करेंगे।